हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। और आज हम यहाँ पर बात कर रहे हैं Celerio automatic V X I model की। इसमें क्या फीचर्स मिलेंगे और इसके क्या प्राइस रहने वाले हैं, वो सारी चीज़ इसी वीडियो में आपको बताऊंगा। तो वीडियो को शुरू से आखिर तक ज़रूर देखना। फ्रंट लुक देखते हैं तो कुछ इस टाइप से हमें फ्रंट लुक देखने को मिलेगा। काफ़ी प्रीमियम लुक में ये कार हमें देखने को मिल जाती है। फीचर्स इस मॉडल में भी काफ़ी अच्छे मिल जाते हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि बेस वेरिएंट में ही आपको ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन देखने के लिए मिल जाएगा, जो एक बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। बहुत लोग ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन को ज़्यादा पसंद करते हैं। सबसे पहले इसके इंजन की बात करें तो इसमें के टेन सी नौ सौ अट्ठानवे सी सी वाला इंजन आता है, जो कि पैंसठ पॉइंट इकहत्तर B H P power generate करता है पचपन सौ आर पी एम पर, और टॉर्क वहीं पर 89 एन एम पावर जनरेट करता है पैंतीस सौ आर पी एम पर। तीन सिलेंडर इंजन इस कार के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में ये कार आपको मिलेगी। अब हम बात कर लेते हैं इसके डिमेंशन और कैपेसिटी की। तो लेंथ इस कार की छत्तीस सौ पचानवे एम मिलती है, विड्थ आपको सोलह सौ पचपन एम एम मिलेगी, हाइट पंद्रह सौ पचपन एम एम मिल जाती है और इसके व्हील बेस चौबीस सौ पैंतीस एम एम के मिलेंगे। फ्रंट लुक देखते हैं, सुजुकी का लोगो और यहाँ पर क्रोम मिल जाएगी फ्रंट में ही, और डुअल टोन में ब्लैक एंड वाइट बम्पर मिल जाता है नीचे की साइड में, आप ये देख सकते हैं। तो क्रोम के साथ में सुजुकी का लोगो। और यहीं पर लाइटों की अगर बात की जाए तो हेलोजन लाइट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगी, इंडिकेटर मिल जाएंगे, फॉग लैंप आप अलग से लगवा सकते हैं। तो ये चीज़ एक मिल जाती है। नीचे की साइड में ग्राउंड क्लियरेंस काफ़ी ठीक ठाक देखने को मिल जाता है। कार का जो वजन है 815 केजी है, 815 केजी वेट इस कार के अंदर आपको मिलेगा। व्हील बेस चौबीस सौ पैंतीस एम एम के, काफ़ी ज़्यादा व्हील बेस है। यहाँ पर व्हील साइज़ आपको चौदह इंच का मिल जाता है। फ्रंट में डिस्क ब्रेक यानी वेंटिलेटेड डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं, व्हील कैप, यहाँ पर इंडिकेटर मिल जाएगा फेंडर पर, ऊपर की साइड में वाइपर मिल जाते हैं। और यहीं पर ओ आर वी एम देखते हैं तो बॉडी कलर ओ आर वी एम यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे, डोर हैंडल बॉडी कलर देखने को मिल जाएंगे, ऊपर की साइड में एंटीना आपको देखने को मिल जाएगा। ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं। गेट को ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद कुछ पूरा गेट आपको ब्लैक कलर में ही देखने को मिलेगा। तो ये सारी चीज़ यहाँ पर मिल जाती है। कुछ स्पेस, बोतल होल्डर, स्पीकर का ऑप्शन मिल जाएगा कुछ इस टाइप से यहाँ पर। तो स्पीकर आपके अलग से ही लगेंगे। तो ये यहाँ पर आप देख रहे हैं तो काफ़ी अच्छा बड़ा गेट हमें देखने को मिल जाता है। अ, सीट प्रोफाइल की बात करें तो कुछ इस टाइप से सीट प्रोफाइल भी आपको देखने को मिल जाएगी। सीट बेल्ट मिल जाती है यहाँ पर। और यहीं पर ड्राइवर साइड में फ्यूल टैंक ओपन करने का ऑप्शन, दो पैंडल मिल जाते हैं। यहाँ पर आप, अ, ओपन कर सकते हैं इसके हुड को, लाइटों को सेट कर सकते हैं। आइडल स्टार्ट स्टॉप बटन मिल जाता है। ओ आर वी एम सेट करने का, अ, बटन यहाँ पर आपको मिल जाएगा। ए सी वेंट मिल जाते हैं, यहाँ से लाइटों को जला सकते हैं, इंडिकेटर जला सकते हैं, पासिंग दे सकते हैं, की का ऑप्शन मिल जाता है। तो ये मीटर देखते हैं तो कुछ इस टाइप से मीटर आपको देखने को मिलेगा इस कार के अंदर। टचोमीटर काफ़ी सही है। और यहाँ पर स्टीयरिंग की बात करें तो इलेक्ट्रिक स्टीयरिंग यहाँ पर आपको मिल जाता है। सुजुकी का लोगो, एयरबैग यहाँ पर मिल जाता है। बाकी और कोई कंट्रोल नहीं मिलता। म्यूज़िक सिस्टम इस कार के अंदर आपको नहीं मिलेगा। तो ये सारी चीज़ें, एसी वेंट मिल जाते हैं, आप अलग से म्यूज़िक सिस्टम यहाँ पर लगवा सकते हैं। यहाँ से चारों इंडिकेटर को एक साथ जला सकते हैं आप।
और यहाँ से आप आप विंडो को अप डाउन कर सकते हैं, लॉक अनलॉक कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर आपको मिल जाएंगी। एसी वेंट काफ़ी बड़े हैं, काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। एसी मिल जाता है यहाँ पर, एसी का ऑप्शन और हीटर का ऑप्शन मिल जाता है। तो ये सारी चीज़ यहाँ पर आपको मिल जाएगी। यहाँ पर आप चार्जिंग का ऑप्शन मिल जाएगा, कप होल्डर, कुछ स्पेस, ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन का गियर लीवर आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये सारी चीज़ें इस कार के अंदर आपको देखने को मिल जाएंगी। हेड हैंड ब्रेक मिल जाता है और ये आप देख रहे हैं तो सीट बेल्ट कनेक्ट करने का ऑप्शन, डे और नाइट वाला मिरर मिल जाता है, लाइट मिल जाती हैं और यहाँ पर आपको सनवाइज़र मिल जाता है, मिरर मिल जाता है और पकड़ कर बैठने के लिए हैंडल आपको देखने को मिल जाएगा, इधर मिरर नहीं मिलता। तो ये सारी चीज़ें इस कार के अंदर आपको देखने को मिल जाएंगी। अब हम दूसरी तरफ चलते हैं और वहाँ पर देखते हैं कि दूसरे वाले गेट पर हमें और क्या फीचर्स देखने को इस कार के अंदर मिल जाएंगे। गेट को ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद कुछ इस टाइप से पूरा गेट आपको देखने को मिलेगा। सेम चीज़ यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी, जो दूसरे वाले गेट पर मिली है वही यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर देखते हैं तो डैशबोर्ड में एक एयरबैग मिल जाएगा, ग्लव बॉक्स मिल जाता है। तो ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं। आप यहाँ से देख रहे हैं तो प्रोफाइल काफ़ी अच्छी है, काफ़ी बड़ा रूम इस कार के अंदर आपको मिल जाएगा। तो ये सारी चीज़ आप देख सकते हैं। मेरे हिसाब से तो भाई जैसे इसके प्राइस हैं उस हिसाब से काफ़ी अच्छे फीचर्स इसमें मिल जाते हैं। स्पेस काफ़ी ठीक ठाक मिल जाता है। तो ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं। सेम गेट यहाँ पर भी आपको देखने को मिलेगा, इसमें भी कोई चेंजेस नहीं है। और इसके पीछे पावर विंडो के ऑप्शन आपको अलग मिल जाएंगे। यहाँ पर देख रहे हैं तो पीछे स्पेस काफ़ी है, पार्सल ट्रे है। यहाँ पर फ्यूल टैंक का ऑप्शन, बत्तीस लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाता है, माइलेज छब्बीस का देती है लगभग। पीछे वाला जो आप टायर देख रहे हैं उसमें ड्रम ब्रेक आपको मिलेगा, लाइटें कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिल जाएंगी, रिवर्स लाइट मिल जाएगी, सेलेरियो लिखा हुआ है, सुजुकी का लोगो, बूट गेट ओपन करने के लिए यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है। तो ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं। पार्किंग सेंसर, रिफ्लेक्टर सब कुछ पीछे की साइड में आपको मिल जाएगा। तो ये सारी चीज़ें हमें यहाँ पर मिल जाती हैं। आप देखेंगे तो नीचे की साइड से काफ़ी स्पेस इस कार के अंदर दिया गया है। ओपन कर लेते हैं तो लगभग लगभग तीन सौ तेरह लीटर का बूट स्पेस यहाँ पर हमें देखने को मिल जाता है। कुछ टूल्स मिल जाते हैं और स्टपनी का टायर कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिल जाएगा। मेरे हिसाब से तो भाई काफ़ी बड़ा बूट स्पेस इस कार के अंदर दिया गया है, लगभग फ्रॉन्क्स के बराबर। फ्रॉन्क्स में भी तीन सौ आठ लीटर का है। तो ये सारी चीज़ मिल जाती है। गेट को कर लेते हैं ओपन। ओपन करने के बाद सेम गेट है, इसमें कोई भी चेंजेस नहीं है और आप देख सकते हैं तो ये सारी चीज़ है। अगर अंदर की साइड से देखते हैं तो स्प्लिट सीट है सिक्सटी बाई फोर्टी। आप जो है इनको डाउन भी कर सकते हैं अपनी आवश्यकता के अनुसार। बैठ कर देखते हैं तो बैठ कर देखने पर कुछ स्पेस इस टाइप से आपको मिल जाएगा, लेग रूम काफ़ी है और इस कार के अंदर हेड रूम की भी कोई कमी महसूस नहीं होती। अगर हम बात करते हैं इसके सेफ्टी फीचर की, ए बी एस सिस्टम मिलता है, central locking, child safety lock, दो एयरबैग इस कार के अंदर मिल जाते हैं, डे और नाइट वाला रियर व्यू मिरर मिल जाता है, ई बी डी और इसमें सीट बेल्ट वार्निंग का ऑप्शन मिल जाता है, डोर अजर वार्निंग मिल जाता है, इलेक्ट्रॉनिक स्टेबल कंट्रोल मिल जाता है, speed alert, speed sensing, auto door lock, hill assist, और इस कार के अंदर impact sensor, auto door lock जैसे फंक्शन मिल जाते हैं, जो कि हमारी सेफ्टी के लिए बहुत ही ज़रूरी हैं। आप देख सकते हैं तो पूरा केबिन काफ़ी अच्छा है। आप इस कार के अंदर म्यूज़िक सिस्टम कंपनी से भी इनबिल्ट करा सकते हैं और आप बाहर से भी परचेस कर कर लगवा सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें इसके अंदर मिल जाती हैं। अगर थोड़ा दूर से देखा जाए तो एक बार लुक दिखा देता हूँ इसका मैं, थोड़ा दूर की साइड से, तो कुछ इस टाइप से पूरा लुक आपको देखने को मिल जाएगा सेलेरियो का बैक साइड से। तो मेरे हिसाब से तो भाई काफ़ी सही है, आप कमेंट करके बता सकते हैं आपको ये कैसा लग रहा है। लेकिन मारुति ने एक काम बहुत अच्छा किया है जो इस कार के अंदर आपको ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दिया है इस वेरिएंट के अंदर, क्योंकि बहुत लोग ऐसे हैं जो ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन चलाना ही पसंद करते हैं, मैनुअल चलाना पसंद नहीं करते। तो सभी ऑप्शन सभी वेरिएंट में मिलने चाहिए कस्टमर के लिए। तो बात करते हैं सिलेरियो के एमटी यानी मैनुअल ट्रांसमिशन की क्या कीमत होने वाली है। तो एक्स शोरूम कीमत पाँच लाख तिरासी हज़ार रुपये के समथिंग आपको मिल जाएगी मैनुअल ट्रांसमिशन में इसके एक्स शोरूम कीमत देखने के लिए। और अगर वहीं पर बात करें वी एक्स आई वेरिएंट के ऑटोमेटिक यानी कि इस कार के ऑटोमेटिक वेरिएंट के अंदर, तो छः लाख उनतीस हज़ार रुपये के समथिंग एक्स शोरूम कीमत देखने को मिलेगी। फिर वहीं पर आपका इंश्योरेंस, आरटीओ और अदर खर्चे रह जाते हैं, उनको जोड़कर थोड़ा सा कार की कॉस्ट और बढ़ जाती है। लेकिन रीज़न ये है कि आपको ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन मिल जाता है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द।